राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ बुरी तरह हार के बाद चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने बहुत ही बड़ा बयान दिया है। महेंद्र सिंह धोनी ने पिच में तेज गेंदबाजों को मदद होने की बात कही है। इसके अलावा महेंद्र सिंह धोनी ने कहा है कि हमारी बल्लेबाजी के दौरान पिच में मदद थी, लेकिन बाद में इसमें बदलाव आ गया। मैच के बाद महेंद्र सिंह धोनी ने हार पर ये बहुत बड़ा बयान था। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। आइए चलो देखते हैं। महेंद्र सिंह धोनी ने कहा है कि तेज गेंदबाजों को इसमें मदद थी और मैंने जडेजा को लाकर देखना चाहा कि गेंद कितनी रुक रही है, लेकिन पहली पारी की तरह ये नहीं था। इसके बाद तेज गेंदबाजों को लाने का विकल्प था। गेंद पुरानी होने के बाद फिर स्पिनरों को लाना था। मुझे लगता है कि दूसरी पारी में ये कुछ अच्छा ही हो गया, क्योंकि हमारे स्पिनरों को उस तरह से मदद नहीं मिली। हर बार चीज़ें आपके अनुसार नहीं होती। महेंद्र सिंह धोनी ने अपने रणनीति पर भी बयान दिया। महेंद्र सिंह धोनी ने कहा है कि हम वापस एक प्रोसेस में जाएंगे। शायद हमने रणनीति में अच्छा निष्पादन सही नहीं किया। लाखों लोगों के सामने हम खेलते हैं, इसलिए छिपाने के लिए कुछ भी नहीं है। इसके बाद उन्होंने कहा कि इस प्रक्रिया में व्यस्त हैं तो अनुचित दबाव ड्रेसिंग रूम में नहीं जाता है। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि चेन्नई सुपर किंग अब तक 10 मैच Ipl 2020 में खेल चुकी है, जिनमें से सिर्फ 3 जीत पाई है, वहीं साथ में हार का सामना करना पड़ा है। गौरतलब है कि चेन्नई सुपर किंग राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ पूरे 20 ओवर में 125 रन ही बना सके। महेंद्र सिंह धोनी ने 28 गेंदों पर 28 रन बनाए, रविंद्र जडेजा ने 35 रन बनाए और वो सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज थे। राजस्थान रॉयल्स ने जॉस बटलर के नाबाद सत्तर रनों सत्तर रनों की बदौलत राजस्थान रॉयल्स ये मैच जीत लिया था। तो महेंद्र सिंह धोनी की टीम को 7 विकेट से राजस्थान रॉयल्स ने हरा दिया। तो वैसे अभी राजस्थान रॉयल्स पॉइंट टेबल में 5वें स्थान पर पहुंच गए, तो वहीं चेन्नई सुपर किंग शायद आईपीएल के इतिहास में पहली बार सबसे लास्ट स्थान पर पहुंच गई है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या इस बार ये टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर पाई? क्योंकि हर साल क्वालिफाई करती है, अब तक आईपीएल चैंपियन 3 बार बन चुकी है। तो देखते हैं इस बार क्या होता है। तो इस वीडियो में बस इतना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना।